अब हम जानेंगे कि हातों को कब-कब धोना चाहिए इसके लिए WHO ने 5 moments of hand hygiene बताएं हैं जो इस प्रकार है किसी भी मरीज को छूने से पहले हातों को अविश्शित होना चाहिए किसी मरीज को छूने के पश्चाद एवं अन्य मरीज को हात लगाने से पहले पुनहा हात को धोना चाहिए इससे एक मरीज का infection दूसरे मरीज तक नहीं जाता मरीज के आसपास की वस्तुएं अथवा उपकरण जैसे cardiac table, medicine trolley, electronic उपकरण आदी को छूने के बाद भी हात धोने चाहिए क्योंकि यह सभी वस्तुएं अथवा उपकरण संक्रमित होते हैं किसी प्रकार की किटाणू नाशक या एसेप्टिक प्रक्रिया करने से पहले हातों को अच्छे से धोना अनिवार्य है रोगी के body fluids जैसे रक्त, यूरीन, आदी के संपर्क में आने के तुरंत पश्चात हात धोना अवश्यक है इस प्रकार इन सभी पात जगों पर हमें हाद धोने चाहिए